बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता ऋषि कपूर का निधन हुआ है। हिंदी सिनेमा को लगा दूसरा बड़ा झटका है यह। ऋषि कपूर के निधन से देश में शोक की लहर दौड़ पड़ी है। सोशल मीडिया पर सेलेब्स और फेस एक्टर के निधन पर शोक जता जा रहा है। बता दें, ऋषि कपूर ने हिंदी सिनेमा में बड़ा योगदान दिया था। बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता ऋषि कपूर तीस अप्रैल दो हज़ार बीस को निधन हो गया है। वे सड़सठ साल के थे। इस बात की जानकारी खुद अमिताभ बच्चन ने ट्वीट कर दी है। अमिताभ बच्चन ने अपने ट्वीट में बताया कि ऋषि कपूर इस दुनिया को छोड़कर चले गए। उन्होंने इसके साथ ही अपने ट्वीट में कहा कि मैं टूट चुका हूँ। ऋषि कपूर को बीते दिन ही हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। उनके बड़े भाई रणधीर कपूर ने बताया था कि अभिनेता को सांस लेने में परेशानी हो रही थी। ऋषि कपूर को खराब तबीयत के चलते दक्षिण मुंबई के sir H N Reliance foundation अस्पताल में भर्ती कराया गया था। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी ऋषि कपूर के निधन पर दुखद जताया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि ऋषि कपूर को जाने पर शॉक्ड हूँ। वह केवल एक अच्छे अभिनेता थे बल्कि एक अच्छे इंसान भी थे। ऋषि कपूर को हुआ था कैंसर। सितंबर दो हज़ार उन्नीस में न्यूयॉर्क में लगभग एक साल तक कैंसर का इलाज करवाने के बाद भारत लौटे थे। उन्हें साल दो हज़ार अठारह में पता चला था कि वह कैंसर से पीड़ित है। इसके बाद वे अपने इलाज के लिए न्यूयॉर्क गए थे। ऋषि कपूर के निधन के बाद चारों तरफ से शोक की लहर दौड़ गई थी। पिछले हफ्ते ही बीमार चल रहे थे। ऋषि कपूर के बारे में कहा जा रहा है कि वह पिछले हफ्ते बीमार चल रहे थे। तेईस अप्रैल दो हज़ार बीस को लॉकडाउन होने के बावजूद उन्हें महाराष्ट्र सरकार से स्पेशल पास जारी करवाया कर अस्पताल लाया गया था। हालांकि तब उन्हें चंद घंटों बाद ही छुट्टी दे दी गई थी। इससे पहले फरवरी में भी उन्हें दो बार अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हिंदी सिनेमा को ये उनकी मृत्यु से दूसरा बड़ा झटका लगा है। हिंदी सिनेमा में उनतीस अप्रैल दो हज़ार बीस को एक्टर इरफान खान खोया था। अब इरफान खान के निधन के एक दिन बाद तीस अप्रैल दो हज़ार बीस को ऋषि कपूर अलविदा कहे गए। दो दिग्गज अभिनेताओं को गंवा देना फिल्म इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ा झटका है। ऋषि कपूर के निधन से देश में शोक की लहर दौड़ पड़ी है। सोशल मीडिया पर फेस एक्टर का निधन पर शोक जता जा रहा है। ऋषि कपूर के बारे में ऋषि कपूर का जन्म चार सितंबर उन्नीस सौ बावन में हुआ था। ऋषि कपूर एक भारतीय फिल्म अभिनेता, फिल्म निर्माता और दिग्दर्शक थे। उन्हें बॉबी के लिए उन्नीस सौ चौहत्तर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार और साथ ही दो हज़ार आठ में फिल्मफेयर लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार सहित अन्य पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। ऋषि कपूर के बारे में उन्होंने उनकी पहली फिल्म में शानदार भूमिका के लिए साल उन्नीस सौ इकहत्तर में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्राप्त किया। ऋषि कपूर को दो संतान हैं, रणबीर कपूर जो कि एक अभिनेता है और रिधिमा कपूर जो एक ड्रेस डिजाइन है। ऋषि कपूर का निकनेम चिंटू है। ऋषि कपूर ने हाल ही में साल उन्नीस सौ तिहत्तर में बॉबी फिल्म के जरिए एक्टिंग की दुनिया में कमद रखा कदम रखा था। इस फिल्म को राज कपूर ने निर्देशित किया था। हालांकि उन्नीस सौ सत्तर में राज कपूर की यह फिल्म मेरा नाम जोकर में भी ऋषि कपूर का एक बाल कलाकार की भूमिका में नजर आ चुके थे। इसके बाद ऋषि अपने फिल्म करियर में कई शानदार फिल्मों की। गौरतलब है कि ऋषि कपूर के पिता और दादा पृथ्वीराज कपूर भी कला की इस दुनिया में सक्रिय रहे। ऋषि कपूर के बे, बेटे रणबीर कपूर ने समय बॉलीवुड में सक्रिय है। ऋषि कपूर ने हिंदी सिनेमा में बड़ा योगदान दिए थे। उन्होंने कई सुपरहिट फिल्मों में काम किए थे। ऐसे महान कलाकार को हमारे target government job YouTube channel के जरिए हम श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं।